जीवन मंत्रा योग ध्यात्म और आईरवेद की वो त्रिवेणी है जिससे आपका जीवन बनेगा स्वस्थ और निरो दोस्तो जीवन मंत्रा को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए क्योंकि जीवन मंत्रा के जो नुस्खे और तरीके होते हैं वो एक्सपर्ट्स की राय के मताविक होते हैं इसलिए चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें आप चाहते हैं कि नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो बैल आइकन को प्रेस कीजिए नौटिफिकेशन आप पाईए घर वेठे वो भी फ्री में दोस्तो अगर आप मूटापे से परेशान हैं और वजन कम करने के लिए सही नुस्खे की तलाश में हैं तो एक नजर जरा अपने खाना बनाने वाले तेल पर भी डाल लीजिए वही कहीं आपके मूटापे का कारण तो नहीं बन रहा मूटापे से बचना है तो कच्चे नारियल का तेल अपनाए आम तेल से बनने वाले खाने में काफी ज्यादा फैट होता है जो शरीर पर जमा होकर मूटापा बढ़ाता चला जाता है लेकिन नारियल के तेल से बने खाने में फैट विलकुल नहीं होता है और ये आपके बढ़ते बजन को नियंत्रित कर देता है नारियल का तेल हर घर में आसानी से उप्रब्द होता है नारियल तेल में बना खाना काफी स्वादिश्ट होता है और इससे बजन बढ़ने की समस्या भी नहीं होती है शोध में ये बात सामने आ चुकी है कि नारियल के तेल की खास प्रवरती के चलते ये शरीर में जमा नहीं होता बलकि उर्जा देने के काम आता है कैसे कम होता है मोटापा जरा देख लेते हैं अगर आप नियमित रूप से और सही तरीके से कच्चे नारियल तेल का प्रयोग कर रहे हैं तो एक महीने के अंदर 4-6 पाउंड यानि की पौने 3 किलो तक बज़न कम किया जा सकता है नारियल का तेल शरीर के अंदर जाते ही कोशिकाओं को पोशित करना शुरू कर देता है इससे फैट तुरंत एनरजी में बदल जाती है और शरीर में एकटा नहीं हुपाती आप दिन भर में जो भी चीज़े खाते हैं उनमें खराब फैट भी होते हैं ये फैट शरीर में जमा हो जाते हैं जिससे मोटा पबढ़ने लगता है कच्चे नारियल तेल में पाए जाने वाला ट्राइगलिस्राइड नाम का फैट हमारे भोजन में पाए जाने वाले दूसरे फैट से काफी पहतर होता है जब हम कच्चे नारियल तेल से बनाखाना खाते हैं तो यह सीधे लीवर में पहुँचकर कोशिकाओं में फैल जाता है और फैट कणओं को अपनी ओर खीच लेता है कोशिकाओं में जाकर यह फैट कणड तुरंत एनरजी में बदल जाते हैं दोस्तों देख लेते हैं और नारियल तेल क्या क्या करता है एक बार नज़र डाल लेते हैं एनरजी को बढ़ा देता है नारियल का तेल पचने में आसान होता है क्योंकि इसमें कम fatty acids पाए जाते हैं नारियल का तेल मध्यम श्रंकला triglyceride loric acid से बना होता है ये एक आविशक fatty acid है नारियल तेल में पाई जाने वाला triglyceride शरीर के metabolism को बढ़ाता है जो कि fat acid को उजा में बदल देता है हर दिन अपने आहर के लिए नारियल तेल से दो से तीन बड़े चमज को आप जरूर शामिल करें आपकी भूग को कंट्रोल करता है नारियल का तेल नारियल के तेल से वना खाना खाने से आपको जल्दी जल्दी भूग लगने की शिकायत दूर हो जाती है इसमें कार्वोहइडरेट होता है और कैलोरी अधिक होती है जो भूग को कंट्रोल और भोजन के प्रतिलालसा को दूर करने में सहयक है अपने देने का हार में नारियल तेल की दो से ती बंद हो सकता है नारियल के तेल का नियमित रूप से सेवन स्वास्त के प्रति समझोता किये बिना चयाप चय परनाली को दुरुस्त रख कैलोरी को जलाता है इस प्रक्रिया के माध्यम से शरीर भोजन को हजम और पोशक तत्व को अफ्शोसित करने भूग को भी नियमित कर और पाचन में सुधार करने में मदद करता है नारियल का तेल हार्मन को भी संतुलित करता है कैसे करता है जरा देख लेते हैं हार्मोन असंतुलन बाले लोगों में बजन की समस्या अधिक देखी जा सकती है नारियल तेल से बना खाना खाने से बलड शुगर नियंतरे तरहत अगर आपको अपना वजन कम करना है तो रोज इससे बना खाना खाने से एक चमच नारियल तेल को गरम पानी में मिलाकर एकसरसाइज करने से पहले पिये आप देखें कैसे आपका वजन घठता चला जाता है जीवन मंत्रा में आज इतना ही फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें